वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the art of living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद bell-icon को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ के अगले एपिसोड में यानी पांचवें सीजन के आखिरी एपिसोड में आप सबका स्वागत है। देखते देखते पांचवें सीजन का लास्ट एपिसोड आ चुका है। देखते हैं वशिष्ठ महर्षि प्रभु रामचंद्र जी को क्या बतलाते हैं इसमें। वशिष्ठ जी ने कहा, हे राम, जिनका व्यवहार पशुवत होता है उन्हें शिक्षित नहीं किया जा सकता, क्योंकि वे पशुओं की तरह अपने गले में पड़े हुए मन रूपी रस्से से खींचे जाते हैं। इसलिए ज्ञानी लोग ऐसे लोगों को शिक्षा देने के बारे में नहीं सोचते जिन्होंने अपने मन को नहीं जीता हुआ। पिछले एपिसोड में भी वशिष्ठ महर्षि वही कह रहे थे, याद होगा आपको, कि जिसने मन को नहीं जीता, जो इस मार्ग पर ज्ञान के पथ पर नहीं चल पड़ा है ना, जो अज्ञान में अभी भी लिप्त है, ऐसे व्यक्ति को शिक्षा देने का कोई फायदा नहीं है। ऐसे लोग इस तरह से दयनीय होते हैं। इसके विपरीत ज्ञानी लोग ऐसे लोगों से दुख दूर करने का प्रयत्न करते हैं जिसने अपने मन पर विजय पा ली हो और आत्म अनुसंधान करने के लिए परिपक्व हो। मन को समझ गए हैं, उसके ऊपर नियंत्रण आने लगा है और आत्म अनुसंधान करने के लिए, खुद के ऊपर रिसर्च करने के लिए जो तैयार है, ज्ञानी लोग ऐसे लोगों के दुख दूर करने के लिए अपने प्रयत्न करते हैं। जब चेतना में वस्तुनिष्ठता का विचार उत्पन्न होता है तो वह सीमित और आबद्ध हो जाता है। यह बंधन है। जब तुम वस्तुनिष्ठ निष्ठा का त्याग कर देते हो तब तुम मनविहीन हो जाते हो। वस्तु के ऊपर निष्ठा करना अपने मन को संकुचित करने जैसा है, सीमित करने जैसा है। जब वस्तु के ऊपर की निष्ठा हमारी खत्म होने लगी तो अपने आप ही हम सीमित से असीमित होने लगे। यही मुक्ति या मोक्ष है। वशिष्ठ महर्षि वही कह रहे हैं, वस्तुनिष्ठा जैसे खत्म हुई, यही है मुक्ति, यही है मोक्ष। दृष्टा रूपी आत्मा और दर्शन रूपी संसार के मध्य में तुम दृश्य हो। यह अनुभूति तुम्हें सदा रहनी चाहिए। ज्ञाता और ज्ञान के बीच में तुम ज्ञेय हो। यह जानकारी ही आत्मज्ञान है। कितना सुंदर है।
ज्ञाता और ज्ञान, इसके बीच में जो कोई है वह ज्ञेय है। दृष्टा आत्मा के बीच में तुम दृश्य हो। वाह, इसके ऊपर तो सही में मंथन करना चाहिए कि मैं कौन हूं। आत्मा और दृश्य के बीच में मैं हूं। ये जब बात समझ में आने लगेगी, ज्ञेय मैं हूं, ये जब समझ में आने लगेगा तो फिर मुक्ति के द्वार खुलने लगेंगे। जब आत्मा अपने को भूलकर दृश्य तथा पदार्थों से तादात्म्य स्थापन कर लेता है तो वह अशुद्ध और मलिन हो जाता है। आत्मा का स्वरूप जो है वो उसको भूलकर दृश्य पदार्थों के साथ तादात्म्य होने लगता है। जो दिख रहा है उसके साथ तादात्म्य होने लगता है, तो फिर उसका तो शुद्ध या मूल स्वरूप तो गड़बड़ा गया, वो तो अशुद्ध हो गया, मलिन हो गया। वही यहां पर कह रहे हैं। फिर लालसा रूपी विष उत्पन्न होता है और भ्रम और उसे उग्र बना देता है। लालसाएं उत्पन्न होती है और भ्रम की वजह से उसकी तीव्रता और बढ़ जाती है, उग्रता और बढ़ जाती है। संसार में जो भी दुख और विपदाएं हैं सभी लालसाओं की वजह से है। हे राम, राम को वशिष्ठ जी मेरे ख्याल से कितने बार यह बता चुके हैं, लेकिन बार बार देखो, ये सत्य के मार्ग पर चलना भी इतना आसान नहीं है, बार बार याद दिलाना पड़ता है। प्रभु रामचंद्र जी को भी वो बार बार याद दिला रहे, अरे वो लालसाओं की वजह से, वो भोग के प्रति के चाह की वजह से ये दुख और सारी परेशानियां हम जीवन में अनुभव कर रहे, बार बार लगातार कंटिन्यूअसली करते रह रहे। हे राम, यह लालसा अदृश्य और सूक्ष्म होने पर भी शरीर के रक्त, मांस और हड्डियों को तक खा जाती है। ये जो चाहते हैं, नहीं लगता आपको? चाहतों में ही वो हमारा शरीर भी गल जाता है कि ये चाहिए, उसके पीछे भागो, वो मन ना स्थिर ही होने नहीं देता। वासनाओं के पीछे, लालसाओं के पीछे भागते हुए भागते हुए रक्त, मांस, शरीर सब कुछ गल जाता है। किसी समय तो लगता है कि यह लालसा समाप्त हो गई है, परंतु दूसरे क्षण ही प्रकट हो जाती है। कभी कभी लगता है सब खत्म हो गया, अभी कुछ नहीं मन में रहा। ऐसे कितने लोगों को आपने कहते हुए भी सुना होगा ना, बस रे अभी कुछ नहीं चाहिए जीवन में, हो गया।
लेकिन दूसरे पल फिर कोई लालसा, फिर कोई वासना, फिर हमें हम पर हावी हो जाती है। जब लालसाओं का अंत होता है तो जीवन शक्ति शुद्ध हो जाती है और व्यक्ति के हृदय में दिव्य गुण अवतरण होने लगते हैं। वासना जैसे खत्म हुई ना, तो शुद्ध गुण आने ही है, भीतर से है, वो हर किसी के भीतर है। जैसे वासनाएं और लालसाएं खत्म होने लगी, वह ऊपर का जैसे पर्दा निकल गया, ऐसे कह सकते हैं, तो भीतर से वह गुण सब दिखाई देने लगे। लालसा की धारा अज्ञानी व्यक्ति के हृदय में प्रवाहित होती है, जिस प्रकार चारे के लोभ में पशु जाल में फंस जाते हैं, ऐसे ही फंसते हैं हम भी, नहीं, वासनाओं में, लालसाओं में, लालसाओं में। तो उसका पीछा करते हुए व्यक्ति दुखी हो जाता है, नरक पहुंच जाता है। कह रहे इच्छाओं के पीछे भागते भागते जैसे कोई पशु आसानी से जाल में फंस जाता है ना, हम भी इच्छाओं के पीछे, भोगों के पीछे भागते भागते नरक पहुंच जाते हैं, जाल में फंस जाते हैं, उधर से बाहर निकलने को नहीं होता। ये बता रहे हैं प्रभु रामचंद्र जी को। लालसाएं विवश करती है, परंतु जिसके फलस्वरूप सूरज पृथ्वी पर प्रकाश बिखेरता है, हवा चलती है और पृथ्वी जीवन को धारण करती है। तीनों लोकों का अस्तित्व भी लालसा के कारण ही होता है। वो लालसा ही है जिसके वजह से ये सारे लोक भी बने हैं, ये संसार भी बनाए हैं। तो ये तो मजेदार बात है, पूरा संसार ही उसका मूल देखने जाओ तो लालसाएं है, इच्छा है, उसके वजह से संसार और लोक भी बने हैं। तीनों लोकों के प्राणी लालसाओं के ऐसे रस्से से बंधे हुए हैं जिसे काटना कठिन है, इसलिए इसका त्याग करने का विचार छोड़ो। मन सोच विचार करके बिना रह ही नहीं सकता, इसलिए सबसे पहले तो तुम वह अहम का बिंब उत्पन्न मन में न होने दो। अहम का बिंब मन में उत्पन्न न होने दो, क्योंकि इस रस्सी को, भोगों के, वासनाओं के, लालसाओं के रस्सी को काटना इतना आसान नहीं है, जिसके वजह से यह पूरा संसार भी बना है। तो सबसे पहले अहम, मुझे, हम कहते हैं ना मुझे ही चाहिए, मेरा, उस अहम को नहीं पनपने दो।
इन्हीं बिंबों के मन सोच विचार के बिना रह नहीं सकता। तुम सबसे पहले अहम को उत्पन्न न होने दो। इसी के फलस्वरूप आशाएं और प्रत्याशाएं अस्तित्व ग्रहण करती है और सभी पापों का स्रोत अहम भाव ही है। मुझे चाहिए, मेरा मेरा मेरा, ये जो भाव उत्पन्न होता है ना, वही सभी पाप जो हमसे घटते हैं उसका मूल कारण है। इसी अहम भाव के जड़ को ज्ञान के तलवार से काट दो और भय मुक्त हो जाओ। अहम को ज्ञान के तलवार से काटो, ज्ञान के पथ पर चलो, तभी भय मुक्त हो सकते हो। अहंकार जब तक पनपता रहेगा भय भी लाता रहेगा जीवन में, ये याद रखना। वशिष्ठ महर्षि जी के ये बहुत ही सुंदर विश्लेषण है, नहीं लगता आपको कि एक अहम की वजह से कितना कुछ हो सकता है। सारा संसार हमने खड़ा कर दिया अहम की वजह से, वासनाएं आ गई, उसके डोर में हम बंधे जा रहे, जैसे किसी प्राणी को कोई रस्सी से घसीटता हुआ ले जाता है। अहम उसका मूल है, उस अहम को पनपने नहीं दो। और वो कैसे रोक सकते हो? ज्ञान के तलवार से उसे काटना पड़ेगा। तो ज्ञानी बनो, ज्ञान का आचरण करो। यही वशिष्ठ महर्षि प्रभु रामचंद्र जी को इस एपिसोड में बता रहे हैं। आज के एपिसोड में इतना ही। देखते देखते हमारा पांचवा सीजन पूरा हो चुका है। अगले सीजन में महर्षि वशिष्ठ जी और क्या बताते हैं प्रभु रामचंद्र जी को, वह देखेंगे। तब तक के लिए जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।